नमस्कार किसान साथ यो स्वागत आप सभी का हमारे चैनल किसान चोपाल पे तो चली आज की यूडियो शुरू करते हैं जिन लोगों को नहीं पता, बाकी वैसे सब किसान भाईयों को पता ही होगा नेपिर घ्रास के बारे में, तो देखें, यह हमारे पास है ताइवान जोइंट नेपिर घ्रास, सबसे पहले में आपको इसकी विशेषता के बारे में बताता हूं, देखें, यह जो है, इसके प्राइन करी गई है हमने अभी ये जून के लाश्ट में लगाया था और देखे पहले लान के लिए तयार हो चुका है जैसे इसका पहले लान लिया जाएगा तो तब आप इसकी और भी रंगत देख सकते हैं रंगत में दुगने का फरका जायागा इसकी लंबाई बहुत चल आप एक बार लगाईए और कई साल तक अराम से बिल्कुल फूरी हो जाईए काटते रहे यह फूटते रहेगी तो यह उसकी नएवाल नसल है ताइवान जोइंट जो की हाई इल्ड है हाई प्रोटीन है और पूरी तरह से पस्वों के लिए उप्यूक्त है यह देखे नए यह नए नसल का फायदा देखे किसान भाईयो यह तीन दिन पहले कटाई है देखे कितनी ग्रोथ आचूके इसमें देखे इतने हमें आगए से हम खतम नहीं कर पाएंगे पीछे से फिर देखे तयार हो जाएगा तो देख किसान साथ यहो बात करते हैं इसके लगाने की तो आप खूड से खूड की दूरी 4 फूट और पोदे से पोदे की दूरी 3 फिट तक रख सकते हैं क्योंकि जब ये कटने के बाद जब और फूल के आएगा नया तो पहली बार में लगबग 40 तक कल्ले निकल के आजाते हैं 40-50 के बीच जब ये कटका आएगा तो और भी कल्लो की संक्या दुगनी हो जाएगी जिससे की जब ये पास-पास रहेंगे तो इन्हें फलने फूलने में दिक्कत आएगी तो आप जो है 3-4 फूटे गैप से पोधे से पोधे की दूरी रखें और खूड से खूड की दूरी भी 4 फूटे पांच फीट रखें साफिसा अगर आप चाहें पोधे साखस mental ही कुछ नग चुछ मिए हुमने देखके यहां पर भिंडी लगा रख्या अपने घर के लिए और अभिंडी को ही तोड़ने आए हैं है क्योंकि साम को भिंडी बनाँ tied तो पस्वों को और अपनों दोनों चारे का प्रोपर इंतिजाम कर रखा हमने एक ही जगर पे तो जिन भी किसान भाईयों को अगर इसका बीज भी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं आपको जो भी हमारे रेंज में होगा उसे ये बीज प्रोवाइड करा देंगे तो देखे किसान साथियो आसा करते हैं आपको दीहुजन कर अच्छे लगी होगी और आपकी जो चारे की समस्या है काफियत तक इससे खतम हो जाएगी तो मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए जय जवान जय किसान